हाई फ्रेंड, ओनलाइन डीके क्लासेस में आपका स्वागत है आज हम इतिहास के महत्पुन 25 प्रश्ण करेंगे ए प्रश्ण आपके एकजाम के लिए बहुत ही महत्पुन प्रश्ण है इन प्रश्णों को आप अच्छे से आद कर लिजेगा अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजे लाइक कर दिजे और बैल आकन का बटन भी दबा लिजे ताकि कभी भी MIC वीडियो लाएं तो सबसे पहले आपके तक पहुंच सके इस वीडियो का फिरी पीडिया पाने के लिए डिस्क्रिप्शन में टेलिग्राम का लिंक दिया गया है वहाँ से आप फिरी पीडिया प्राप्त कर सकते हैं चले शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर बन से भारत छोड़ो अंदोलन किस सार से शुरू हुआ था? भारत छोड़ो अंदोलन 1942 में मुंबै से शुरू हुआ था अगला प्राश्ण रविन्नाथ टाइगोर ने किस वजा से अपनी नाइट हूट की उपाधी वापस कर दी थी? रविन्नाथ टाइगोर ने 1919 में हुए जालिया वाली बागनर संगहार के कारल अपनी नाइट हूट की उपाधी वापस कर दी थी? काकोरी कांड काकोरी कांड 1925 में हुआ था चोरा चोरी कांड 1922 में हुआ था और भगात सिंग की फासी 23 मार्च 1931 को दी गई थी अस्थानिय स्वासासन का जनक लौड रिपन को कहा जाता है लौड रिपन के ही कारिकाल में पर्थम बार नियमित जनगना 1881 में हुआ था अगर पुछे कि पर्थम जनगना तो लौड मियो के सासनकाल में हुआ था अगला प्रश्ण निमलिखित में से कौन सी पुस्तक विश्णू सर्मा द्वारा लिखी थे विश्णू सर्मा द्वारा पंच नंत्र पुस्तक लिखी है और आर्ध सास्त्र चानक्या के द्वारा लिखी गई थी इंडिका मेगस्थिनीज के दुआरा और राज तरंगनी कलन के दुआरा राज तरंगनी पुस्तक में ही जमु कास्मिर के कहानी के बारे में वर्नन है अगला प्रशन पुना समझाता कब हुआ था पुना समझाता 1932 में डॉक्टर भीम रावमेत कर और महत्मा गांधी के बीच में हुआ था अगला प्रशन पलासी यूद के समय बंगाल का नवाब कौन था पलासी यूद के समय बंगाल का नवाब सिराव जुद्दुल्ला था और पुछे गवर्नर जनरल कौन था तो रोबर्ट क्लाइब थे अगला प्रशन दिल्वाला का जैन मंदिर कहा इसती थे दिल्वाला का जैन मंदिर राजस्थान के मांट आभू में इसती थे अगला प्रश्ण नमक पर बिरिटिस एकाधिकार का विरोध करने के लिए गांधी जी ने किस वर्ष में समुंद्रिये तक दांडी मार्च शुरू किया था दांडी मार्च 1930 में आहमदाबाद के सावरमती आस्रम से शुरू किये थे अगला प्राश्ण जालिया वाली बागनर संगार किस वर्ष हुआ था? जालिया वाली बागनर संगार 13 अप्रेल 919 में हुआ था अगला प्राश्ण यंग बंगाल अंदोलन किसने सुरू किया था? यंग बंगाल अंदोलन हेंड्री विवियन डिरिजों ने शुरू किया था अगला प्रश्ण भारतिय राष्टिय कॉंग्रेस की पहली महिला अदियाच अने बेसंट थी अगर पुछे भारतिय महिला तो राश्रोजनी नइड़ू हो जाएगा अगला प्रश्ण चार मिनार निमलिखित में से की सहर में इस्तित हैं? चार मिनार हैदराबाद में इस्तित हैं? चार मिनार का निर्मान मोहमत कुली कुतुबसान ने करवाया था अगला प्रश्न गुप्त समराज ने निमलिखित राजाओं में से कौन एक अच्छा विनावादक था अच्छा विनावादक समुद्र गुप्त थे अगला प्रश्न अढहाय दिन का जोप्ला का निर्मान किसने करवाया था अढहाय दिन का जोप्ला का निर्मान कुतबुदीन एबक ने करवाया थे अढहाय दिन का जोप्ला आजबेर में इस्तित है कुतबुदीन एबक गुलाम वन्स के सस्तापक थे अगला प्रश्न सिधी करवाही दिवस की घोशना किसने की थी सिधी करवाही दिवस की घोषना मुहमद अली जिन्ना नेकी थी अगला प्रश्ण परसीत कविदा खूब लड़ी मर्दानी की रचना किसके द्वारा की गई थी खूब लड़ी मर्दानी की रचना सुभदरक मारी चोहान नेकी थी अगला प्रश्ण पुस्तक ताकिक माल लील हिंद किसने लिखी थी इसका राइट एंसर ओप्शन डी अल्बुरुनी ने लिखी थी अगला प्रश्ण गोल गुमबज किस राज में इस्ति थे अगला प्रश्ण 1938 और 1949 में भारतिय राष्ट्य कॉंग्रेस के अधियच के रूप में किसे निर्वाचित किया गया था 1938 उन्चालिस में सुभास चंद्र बोस को निर्वाचित किया गया था अगर पूछे भारतिय राष्ट्य कॉंग्रेस का स्थापना 1880 में हुआ था इसके संस्थापक ये वो ह्यूम थे और पहले अधियज वेमेश चंद्रबनर जी थे अगला प्रश्ण सरवन बेल गोला में इस्थीत गोमेतेस्वर मंदीर किस समांगरी से बनी है गोमेतेस्वर मंदीर ग्रिनाइट से बनी है अगला प्रश्ण बानभट किस राजा के दर्वारी कभी थें? बानभट हर्श वर्दन के दर्वारी कभी थें? अगला प्राश्न स्वतंत्रा पूरुव भारत में किस अंदोलन ने कपास उत्पादन को फुरुत्साहन दिया? इसका राइट एंसर ओप्शन D सौदेसी अंदोलन सौदेसी अंदोलन 1905 में प्रारम हुआ था अगला प्राश्न दिली संत्राज का सबसे बड़ा विस्तार किस के सासनकाल में देखा गया? सबसे बड़ा विस्तार मुहम्मद बिन तुगलक के सासनकाल में देखा गया दिली संत्राज में टोटल पांच राजवनसों ने सासन किये थे अगला प्राश्न तत बोधनी सभा की अस्थापना किस ने की थी? तत बोधनी सभा की अस्थापना दिवेंद नात तायगोर ने किये थे अगला प्राश्न विने और सुध पिटक इनमें से किस सिछाओं के संस्क्रन्द है इसका राइट एंसर ओप्शन D हो जाएगा महायान बहुत धर्म बहुत धर्म के संस्थापक महात्मा बूत्त है